जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं कमलेश आपके अपने चैनल KK Furniture में आपका स्वागत करते हैं। आज हम आपको दोस्तों जो दीमक खाया हुआ chaukhat है उसके ऊपर हमने रि, मतलब रिपेयरिंग करके उसको नया किया हुआ है। तो किस तरह से किया है मैं वही वही आज इस video में दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों हमारा chaukhat है वो काफ़ी ख़राब हो चुका है। इसके ऊपर प्लाई लगा के कवर किया गया था, panelling किया गया था, लेकिन हम लोगों ने क्या किया, प्लाई को निकाल दिया क्योंकि वो प्लाई सड़ चुका था, दीमक खा चुके थे, इसमें काफ़ी सारे कीड़े भी थे। तो उसको निकाल के हम लोगों ने अच्छा से साफ़ कर दिया है। और इसको निकालने के बाद टर्मिनेटर लगाने के बाद दो दिन के लिए छोड़ दिया था क्योंकि जो कीड़े हैं वो निकल जाएंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, क्योंकि कीड़े इसके अंदर रह गए तो काफ़ी मुश्किल हो जाएगा, इसके लिए सब करना ज़रूरी है। तो यहाँ पे दोस्तों हम chaukhat को बनाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे देखेंगे तो लकड़ी है, ये लकड़ी इसके ऊपर पहले ही फिटिंग हुआ था। तो ये जो ये लकड़ी को हम अंदर की तरफ से फिटिंग करेंगे वो, क्योंकि हम क्या करेंगे जो हमारा दरवाज़ा है वो इसकी इसी के ऊपर आएगा, तो हम पहले लकड़ी को फिक्स कर देते हैं। तो फाइनली दोस्तों हमने तीन तरफ लकड़ी को फिटिंग कर लिया है और मैं इसे आपको दिखाना चाहूँगा हमने लकड़ी क्या हिसाब से फिट किया है। तो जो मतलब दीवार के बाद का जो एरिया है, जो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ये यहाँ पे देखेंगे लकड़ी भी मैंने इस तरह फिटिंग किया है। और यहाँ पे मैं देखिए यहाँ पे जो दीवार है, जितना मोटा दीवार है उतना ही हमने लकड़ी लगा के इसको chaukhat को मोटा कर दिया है, क्योंकि अंदर से बाहर से एक ही जैसा दिखेगा। तो उसके लिए हमने जितना जगह है उतना लकड़ी लिया है और जितना जगह मोटाई है उतना मोटाई लिया है। तो यहाँ पे देखेंगे ऊपर हमारा लकड़ी लेवल है और नीचे की तरफ देखेंगे तो ये लकड़ी हमारा बाहर की तरफ गया है, क्योंकि ये वो लंबे में आउट है chaukhat. तो हमने जो लकड़ी फिटिंग किया है उसको लंबे में किया है, क्योंकि हम जब दरवाज़ा लगाएंगे तो दिक्कत नहीं होगा, तो इसके लिए हमने लकड़ी को वो लंबे में लगाया है। और ऊपर देखेंगे तो हमारा लेवल है, नीचे से बाहर है। और दूसरे तरफ को मैं दिखाता हूँ, तो दूसरे तरफ का देखेंगे तो हमारा लकड़ी जो है वो बाहर की तरफ है और नीचे देखेंगे तो नीचे जो लकड़ी है वो लेवल है, वो chaukhat के लेवल है। तो ये भी वो लंबे में आउट है। तो हमने दोनों तरफ का वो लंबे में फिटिंग किया है। अब इसको प्लाई लगाएंगे दोस्तों, लकड़ी का फिटिंग का हो गया। तो हम क्या करेंगे, सीट के ऊपर पहले ही नीचे की तरफ लकड़ी बीडिंग पट्टी लगा लेंगे। तो उससे क्या होगा, हम जब पट्टी पट्टी कटिंग करेंगे तो हमको बार बार बीडिंग पट्टी नहीं लगाना रहेगा, लगाना पड़ेगा। तो इसके लिए हम पहले क्या करते हैं, बीडिंग पट्टी को लगा लेते हैं। और उसके बाद बीडिंग पट्टी को लगा के इसको, इसको जो एक्स्ट्रा पार्ट रहेगा उसको रंदा मार देंगे। रंदा मारने के बाद इसको कटिंग करेंगे। तो हमने बीडिंग पट्टी को लगा लिया। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, रंदे से इस तरह से साफ कर लेंगे जो एक्स्ट्रा पार्ट रहेगा। और रंदा लगाने के बाद इसको जितना जितना साइज चाहिए हम उतना साइज का इसको कट कर देते हैं।
तो फाइनली दोस्तों हमने प्लाईवुड को कट कर लिया है। अब हम इसके ऊपर इसके इसको फिक्स करेंगे। तो इसको आपको जो दरवाजे का जो साइज़ है, जो दरवाजे का मोटाई है, उसके हिसाब से इसको छोड़ देना है। और यहाँ पे देखेंगे तो हमने क्या किया है, धार पे लकड़ी लगाया हुआ है, क्योंकि जब ये मतलब पॉलिश वॉलिश होगा तो लकड़ी लकड़ी पॉलिश हो जाएगा, उसके ऊपर बिनिया लग जाएगा। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से हमने प्लाई को कट कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इसको इसके ऊपर फिक्स कर देते हैं। और यहाँ पे देखेंगे हमारा प्लाईवुड मतलब तीन तरफ से इसको फिक्स करना है, ऊपर और दोनों साइड। तो यहाँ पे देखेंगे हमने तीनों तरफ इसको फिक्स कर लिया है। ये हमारा अंदर से पोर्शन है। और फिक्स करने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो नीचे से हमने इसको गुनिया में रखा हुआ है। गुनिया को किस तरह से चेक करना है तो प्लाईवुड के धार में टच कर लेना और इस तरह से गुनिया को लगा के चेक करना है। तो अपना जो काम है वो परफेक्ट होगा, क्योंकि आउट होने के बाद अच्छा नहीं दिखता है। तो यहाँ पे हम दोनों तरफ आपको गुनिया रख के दिखाई दें, दोनों तरफ दोनों तरफ अगर देखेंगे तो हमारा जो धार है वो गुनिया में है। और मैं उसके बाद आपको ऊपर का दिखा देता हूँ, तो ऊपर भी देखेंगे तो यहाँ पे गुनिया अगर इस तरह से लगाएंगे तो ये हमारा जो कॉर्नर है वो गुनिया में है। और मैं दूसरी तरफ का भी अगर दिखाता हूँ तो दूसरी तरफ का भी आप देखेंगे तो ये भी हमारा धार गुनिया में है। दोस्तों कभी भी काम गुनिया में और लेवल पाइप में ज़रूर करना चाहिए, उससे अपना काम जो है वो अच्छा होता है। तो यहाँ पे दोस्तों ये वाला एरिया जो है वो हमारा अंदर की तरफ से है। तो मैं आपको अब दिखाएंगे ये बाहर से है, तो बाहर से देखेंगे तो हमने जो आउट है वो निकाला हुआ है। तो ऊपर की तरफ देखेंगे तो हमारा जो आउट है ऊपर देखेंगे ज़्यादा गैप है, क्योंकि हमारा लकड़ी बाहर था। और ये देखेंगे तो बॉटम में है, एकदम सीधा है, हमने फासरी लगा लगा सीधा किया। और नीचे देखेंगे तो एकदम प्लाईवुड जो है वो टच है। और दूसरे तरफ का देखेंगे तो उसका उल्टा था, ऊपर की तरफ लेवल था, नीचे से बाहर था। तो ये इधर भी प्लाईवुड में भी देखेंगे तो ऊपर हमारा टच है, नीचे की तरफ बाहर है और बॉटम में पूरा सीधा टच है। तो क्योंकि सीधा ही रखना है, टेढ़ा रहेगा तो अच्छा नहीं दिखेगा। तो यहाँ पे हमारा दोनों तरफ का जो प्लाईवुड हमने अच्छे से सीधा कर लिया। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, अंदर की तरफ से ये हमारा अंदर वाला एरिया है तो इसके तरफ हम पट, मतलब तीन इंच का पट्टी लगा रहे हैं। इसमें भी देखेंगे तो अंदर की तरफ से हमने बीडिंग पट्टी लगाया हुआ है, क्योंकि लकड़ी और पट्टी दोनों मैच हो जाएगा, लकड़ी लकड़ी हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे चौक chaukhat का थोड़ा खड्डा भी करना रहता है। तो इसके हिसाब से ये पट्टी को हम यहाँ पे फिक्स करेंगे। सेम तरीके से दोस्तों तीनों तरफ का हमने अंदर की तरफ लकड़ी लगा के मतलब पट्टी लगा के इसको रेडी करके इसके ऊपर फिक्स किया हुआ, आप यहाँ पे नज़दीक से देख सकते हैं। तो कुछ इस तरह से दोस्तों हमने अंदर की तरफ से जितना भी लकड़ी लगा के फिक्स करने का काम था वो तीनों तरफ का जो फिक्सिंग का काम है वो हमने कर लिया है। यहाँ पे देखेंगे तो ये हमारा जो इंजिस लगने वाला जगह है वो आपको थोड़ा थोड़ा दिख रहा होगा, क्योंकि ये लकड़ी पुराना है, इसके ऊपर लगाया गया था। दोस्तों हमारा वीडियो कहीं से भी आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर इस तरह कंटेंट आपको कंटिन्यू मिलता रहता है। तो यहाँ पे दोस्तों अंदर का हमारा पट्टी लग चुका है। अब हम क्या करेंगे, बाहर का पट्टी लगाएंगे। ये हमारा बाहर का एरिया है, तो बाहर में आपको बीडिंग पट्टी पहले नहीं लगाना है, बाद में लगाना है। बाद में किस तरह से लगाना है मैं अभी आपको आगे बताऊँगा। तो बाद में किस तरह से लगाना है देखिए, यहाँ पे देखेंगे तो प्लाई के और दीवार के बीच में गैप दिख रहा है, तो उसको बंद करने के लिए या तो आप डायरेक्ट लेमिनेट लगा दीजिए, और नहीं तो इस तरह से पट्टी लगा दीजिए, या तो आप डायरेक्ट weneer भी लगा सकते हैं, आपको जैसा समझ में आए वैसा करें, लेकिन गैप बंद कर देंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो हम इस तरह से इसको पट्टी लगा के जो गैप है उसको फिलअप कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम क्या करते हैं, ये जो बीडिंग पट्टी है उसको फेविकोल ला के इसको फिक्स कर देंगे। फिक्स करने के बाद क्या करेंगे, हमारा जो गैप है वो पूरी तरह से बंद हो जो हो जाएगा और हमारे इसमें गैप नहीं रहेगा। तो यहाँ पे ओवरऑल देखेंगे दोस्तों जो हमारा प्लाई लगाने का काम था वो कंप्लीट हो चुका है। और आप देखेंगे तो हमारा chaukhat जो है कुछ इस तरह से बन गया है, अंदर से प्लाई लगा के, बाहर से प्लाई लगा के, और आउटर वाला जो एरिया है चारों तरफ से हमने बीडिंग पट्टी लगाया हुआ है, क्योंकि बीडिंग पट्टी लगाने से थोड़ा मजबूती भी बढ़ जाता है। और नीचे की तरफ फ्लोरिंग में भी हमने आपको पहले भी दिखाया, सीट में मतलब पहले से ही हमने बीडिंग पट्टी लगा लिया था, और हमने आप देखा होगा कि पट्टी पट्टी कट किया तो हमको दोबारा मतलब पट्टी लगाने की ज़रूरत नहीं रहता है। दोस्तों ऑलमोस्ट हमारा जो chaukhat है वो बन के कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको फाइनल लुक दिखा देता हूँ। तो ये वाला एरिया दोस्तों हमारा अंदर की तरफ से हमने इसके ऊपर पर्पल कलर का लेमिनेट लगाया हुआ है और जो डोर है वाइट कलर का है, तो आप देख सकते हैं कॉम्बिनेशन जो भी है आपके सामने दिख रहा होगा। अब मैं आपको जो फ्रंट साइड का है वो दिखा देता हूँ। अंदर की तरफ से आप देख लिए किस तरह से है। और ये हमारा दोस्तों फ्रंट साइड का है। ये डोर हमने नहीं बनाया, पहले से बनाया ऑलरेडी। जो ये काम है मैंने ही किया था एक दस साल बारह साल पहले। दोस्तों हमारी वीडियो कैसा था कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक, चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।